नाम भी होगा, काम भी होगा, रख हौसला तेरा एक अलग मुकाम भी होगा। आपके गांव के हर सड़कों पर लगेगा मेला, जिस दिन सफलता आपके नाम होगा, जिस दिन सफलता आपके नाम होगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sarvodaya online classes में। जैसा कि आप सबों को पता है कि हिस्ट्री का JAC द्वारा जो मॉडल सेट जारी किया गया था वन, टू और थ्री, वो तीनों का तीनों सेट आपको जो है अपलोड कर दिया गया है इस चैनल पर। किंतु आपका मॉडल सेट नंबर वन का जो लॉन्ग क्वेश्चन था, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था पंद्रह से लेकर उन्नीस तक, उसको हम अपलोड नहीं कर पाए थे किसी कारणवश, तो उसका आंसर जो है इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा। चलिए देखते हैं पंद्रह क्वेश्चन नंबर जो था वो आपका क्या था कि पुनर्जागरण के उदय, है ना, पुनर्जागरण के उदय एवं विकास के कारण बताएं। ठीक है, तो चलिए आंसर पर चलते हैं। ठीक है, आंसर देखिए, लॉन्ग क्वेश्चन लिखने का क्या तरीका होता है उसको समझिए। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, इंट्रो। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, इंट्रो। इंट्रो लिख लेते हैं। उसके बाद आपको आ जाना मेन बॉडी पर। मेन बॉडी कहने का मतलब है कि जो आपको क्वेश्चन कह रहा है उसका जवाब देना है। उसके बाद लास्ट स्टेप आपका हो जाएगा कंक्लूजन। तो जैसा कि आपको पता है कि क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपको पूछ रहा है कि पुनर्जागरण काल के उदय के कारण एवं विकास को बताएं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट आपका क्या है, पुनर्जागरण। तो पुनर्जागरण के बारे में आप जो भी चीज़ जान रहे हैं वो आपका इंट्रो हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, उदय के कारण और विकास। ठीक है, तो उसको आपको लिखना है मेन पॉइंट में। ठीक है, वही आपका मेन आंसर हो गया। और लास्ट में आपका निष्कर्ष। इस तीन स्टेप में आप यदि किसी क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो आपका जो आंसर पेपर जो होगा वो काफ़ी क्लियर होगा। ठीक है, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि पुनर्जागरण है क्या। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात किए थे, इसका शॉर्ट क्वेश्चन भी हम लोग देखे थे कि पुनर्जागरण शब्द जो है इसका अंग्रेजी जो होता है वो रेनेसेंस होता है। ठीक है, रिनेसेंस होता है। और रिनेसेंस जो है वो आपका रेनेसा शब्द से लिया गया है। ठीक है, फ्रेंच भाषा के रेनेसा शब्द से लिया गया है। ठीक है, खैर वो बात की बात है। चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि पुनर्जागरण आपका जो है वो दो शब्दों के मेल पुनः जोड़ जागरण से मिलकर बना हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ फिर से जागना होता है। चूँकि पुनः का मतलब होता है फिर से और जागरण का अर्थ होता है जागना, मतलब ये हुआ पुनर्जागरण का अर्थ है कि फिर से जागना। अर्थात यदि हम लोग बात करें तो विभिन्न क्षेत्रों में जो होने वाली प्रगति है उसी को पुनर्जन्म कहा, पुनर्जागरण कहा गया। ठीक है, विभिन्न क्षेत्रों में होने वाली प्रगति का आशय क्या है, अर्थ क्या है, तो सांस्कृतिक क्षेत्र में जो विकास हुआ, आर्थिक क्षेत्र में जो विकास हुआ, ठीक है, साहित्यिक क्षेत्र में जो विस्तार हुआ, कला के क्षेत्र में जो विस्तार हुआ, उस क्षेत्र में जो प्रगति हुआ, उन्हीं सब के लिए जो है एक शब्द प्रयोग किया गया है पुनर्जागरण का। ठीक है, और इस पुनर्जागरण काल की शुरुआत कहाँ से हुई है, तो आप इटली के फ्लोरेंस नामक शहर से हुई है, जिसका अग्रदूत, जिसका जनक जो है वो दांते महोदय को जो माना जाता है, है ना, इटली के वो एक महान कवि थे दांते, उनको माना जाता है। यूरोप में चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के काल को जो है वो यूरोप का पुनर्जागरण काल कहा जाता है, क्योंकि चौदहवीं सदी से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक जो है वो देखा गया कि उसमें विशेष उत्थान देखने को मिलता है, विशेष प्रगति देखने को मिलता है। इसीलिए विद्वानों ने जो है यूरोप के चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के काल को क्या कह दिया, यूरोप का पुनर्जागरण काल कह दिया। ठीक है, तो ये भूमिका हो गया। भूमिका के बारे में कुछ नहीं, इतना तो आपको याद रहेगा कि पुनर्जागरण का अंग्रेजी जो है होता है रिनेसेंस होता है, जो फ्रेंच भाषा के जो है वो रेनेसां शब्द से लिया गया है। पुनर्जागरण दो शब्दों के मेल पुनः जोड़ जागरण से मिलकर बना हुआ है, है ना, पुनः जोड़ जागरण से मिलकर बना हुआ है। पुनः का अर्थ फिर से तथा जागरण का अर्थ जागना होता है, मतलब इसका शाब्दिक अर्थ क्या हो गया, फिर से जागना। अर्थात जो यूरोप के क्षेत्र में साहित्यिक क्षेत्र थे, आर्थिक क्षेत्र थे, सामाजिक क्षेत्र थे, उनमें जो उत्थान हुआ, जो प्रगति हुआ, उसी के लिए एक शब्द प्रयोग किया गया पुनर्जागरण, है ना। और ये चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक यूरोप में जो चला, इसी वजह से यूरोप के चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक के काल को क्या कहा जाता है, तो यूरोप का जो है वो आपका पुनर्जागरण काल कहा जाता है। चलिए ये आपका रहा इंट्रो, है ना। आई होप आपको इंट्रो तैयार करने का जो एक आइडिया मालूम हो गया होगा कैसे कैसे किया जाए। एक बार फिर आपको बता देता हूँ कि कोई भी क्वेश्चन हो उसका जो मेन वर्ड होता है उसी के आधार पर आपका लॉन्ग क्वेश्चन के लिए जो है वो भूमिका तैयार होगा, इंट्रो तैयार होगा। उसके बाद आपका मेन बॉडी, मेन बॉडी कहने का मतलब है कि जो क्वेश्चन आपका आंसर मांग रहा है आप उसको दीजिए बीच में, और लास्ट में आपका हो जाएगा निष्कर्ष। ठीक है, चलिए अब हम लोग जो है वो क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं कि उपरोक्त संदर्भ में जहाँ तक यूरोप में पुनर्जागरण के उदय के कारणों का प्रश्न है तो उसे निम्नांकित बिंदुओं से समझा जा सकता है। अब देखिए इस तरह से आपको डायग्राम बना देना है। पहला आपका क्या हो गया, कुस्तुनतुनिया का पराजय, दूसरा हो गया आपका धर्म युद्ध, तीसरा हो गया अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, चौथा हो गया अन्वेषण, और पांचवा यहाँ पर आपका हो जाता है सामंतवाद का पतन। ठीक है, पांचवा आपका क्या हो जाता है यहाँ पर, सामंतवाद का पतन। ठीक है, तो ये हो गया आपका पुनर्जागरण काल के उदय होने का कारण। पहला क्या, कुस्तुनतुनिया का पराजय, सेकेंड आपका क्या हो गया, धर्म युद्ध हो गया, थर्ड आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, फोर आपका जो है वो रिसर्च अन्वेषण, और पांचवा जो है वो आपका हो गया सामंतवाद का पतन, यानी कि फ्यूडलिज्म व्यवस्था का अंत। चलिए अब इसको डील करते हैं, देखते हैं। ठीक है, इसको आप समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है, इसका इसका आंसर जो हम पीडीएफ में डाल देंगे, पीडीएफ के माध्यम से जो है टेलीग्राम में डाल देंगे। ठीक है, कुस्तुनतुनिया को पराजय के समझिए, इसको डील कैसे करना है। ठीक है, ये आंसर हम लिखे नहीं है लेकिन आप समझ लीजिए, होप आपको आंसर लिखने का तरीका पता हो जाएगा। देखिए कुस्तुनतुनिया का पराजय क्या होता है समझिए। ठीक है, तुर्क लोग क्या करता है, ठीक है, तुर्क लोग क्या करता है कि चौदह सौ तिरपन ईस्वी में क्या करता है, कुस्तुनतुनिया के ऊपर अटैक कर लेकर उसको पूरे कब्जे में ले लेता है। ठीक है, कुस्तुनतुनिया पर जब तुर्क लोग अटैक किया, आक्रमण किया चौदह सौ तिरपन में, और जब कुस्तुनतुनिया को पराजय करके उस पर अधिकार कर लिया, तो कुस्तुनतुनिया के लोगों के साथ इस युद्ध के दौरान, युद्ध के उपरांत जो है है ना, विद्रोह के दौरान या कहिए तो विद्रोह के उपरांत जो है वो उनके साथ काफ़ी शोषण किया जाने लगा तुर्कों के द्वारा। अतः कुस्तुनतुनिया के लोग जो थे, विद्वान लोग जो थे, पढ़े लिखे लोग जो थे, वो यहाँ से पराजय होकर, सॉरी, यहाँ से जो है वो निराश होकर जो है वो इटली की ओर मूव कर गए, ठीक है। जब इटली पहुँचे तो इटली में ऑलरेडी वहाँ पर कुछ कुछ विद्वान थे, तो इटली के विद्वानों से जब इनका संपर्क हुआ तो उनसे प्रेरित होकर इन्होंने जो है वो साहित्य की रचना, यानी कुस्तुनतुनिया से जो विद्वान गए, माइग्रेट जो किए, प्रवास जो किए इटली की ओर, वहाँ जाकर उन विद्वानों की विचारधारा से जो है वो प्रभावित होकर क्या करते हैं, साहित्य की रचना करने लगते हैं, जिससे आपका पुनर्जागरण, चूँकि हम पहले ही बताएँ साहित्य का विकास ही आपका पुनर्जागरण है, कला का विकास ही आपका पुनर्जागरण है, अर्थव्यवस्था का विकास ही आपका पुनर्जागरण है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपका कि कुस्तुनतुनिया का पराजय एक कारण बना। हो सकता है कि कुस्तुनतुनिया ना पराजय होता, न कुस्तुनतुनिया के लोग इटली जाते और न साहित्य का विकास होता, है कि नहीं। तो इसको लिखिएगा, कैसे लिखेंगे कि कुस्तुनतुनिया का पराजय, नहीं होगा तो लिख लीजिएगा आप, कुस्तुनतुनिया का पराजय यूरोप में शुरू होने वाले पुनर्जागरण काल का एक महत्वपूर्ण कारण बना, क्योंकि कुस्तुनतुनिया के अंतर्गत यह देखा गया कि चौदह सौ तिरपन में उस पर तुर्क लोगों ने अधिकार कर लिया और तुर्कों के कुस्तुनतुनिया लोगों के साथ काफ़ी जो है अमानवीय व्यवहार किया, जिससे कुस्तुनतुनिया के विद्वान लोग जो है इटली की ओर प्रवास कर गए और इटली आने के बाद यहाँ के लोगों से प्रभावित होकर, यहाँ के विद्वानों से प्रभावित होकर कई साहित्यों की रचना करना प्रारंभ कर दिए, जिससे साहित्य का विकास हुआ, अर्थात पुनर्जागरण का विकास हुआ। सेकेंड पॉइंट आपका आ जाता है धर्म युद्ध, ठीक है। धर्म युद्ध के अंतर्गत हम लोग क्या देखते हैं, धर्म युद्ध का मतलब क्या हुआ, दो धर्मों के बीच लड़ाई, है ना, दो धर्मों के बीच युद्ध, है कि नहीं। तो आपको आप लोग पढ़े होंगे हिस्ट्री में, ठीक है, इस्लाम धर्म वाला में, ठीक है, कि ईसाई धर्म के बीच, ठीक है, ईसाई धर्म के बीच और इस्लाम धर्म के बीच, है ना, ईसाई धर्म के बीच और इस्लाम धर्म के बीच दस सौ पंचानवे से लेकर बारह सौ इक्यानवे ईस्वी तक लगभग सात जो है वो धर्म युद्ध होते हैं। इस धर्म युद्ध में देखा गया, इस धर्म युद्ध के बाद जो है वो ईसाइयों को लगा कि धर्म युद्ध से जो है वो कुछ नहीं होने वाला है, कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए उन्होंने धर्म युद्ध को स्थगित करके जो है वो थ्री जी पॉलिसी पर ध्यान दिया। किस पर ध्यान दिया? Three G policy. Three G policy मतलब एक जी से थ्री जी कहने का मतलब है तीन जी, और तीन जी का यहाँ मीनिंग है, कोड है। एक जी से आपका ग्लोरी, ग्लोरी का मतलब होता है यश या कृति, है ना। उसका बाद एक जी का मतलब हुआ गॉड यानी कि ईश्वर, और एक जी का मतलब हुआ गोल्ड। मतलब इन्होंने धर्म युद्ध के बाद जो है वो गोल्ड कैसे जमा किया जाए, यानी कि संपत्ति सोना कैसे जमा किया जाए, उस पर बल दिया। गॉड यानी कि ईश्वर का प्रचार प्रसार करने पर बल दिया, और ग्लोरी मतलब अपना कृति, अपना एक अपना जो एक यश है उसको दुनिया के सामने स्थापित करने का प्रयास किया। इस क्रम में जो है वो देखा गया कि आपका पुनर्जागरण काल के उत्थान को जो है वो बल मिला। थर्ड पॉइंट आपका है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। तीसरा कारण क्या है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मतलब समझिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहने का मतलब हुआ कि विभिन्न राष्ट्रों के बीच व्यापार होना, और विभिन्न राष्ट्रों के बीच जब यूरोप में आपका व्यापार होना प्रारंभ हो गया, व्यापार हो रहा था विभिन्न देशों के साथ, जब व्यापार हो रहा था, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो रहा था, तो कहीं ना कहीं इनको जो है वो बड़े पैमाने पर जो है वो आर्थिक लाभ हो रहा था, और कहीं ना कहीं ये आर्थिक लाभ जो है वो इनको पुनर्जागरण काल के लिए प्रेरित किया। सबसे पहले समझिए दोस्त, ठीक है, आप कोई भी खोज, आप कोई भी विकास तब करते हैं जब आपका अर्थव्यवस्था, जब आपका इकोनॉमिक कंडीशन है ना ठीक ठाक होता है। उसी तरह से यूरोप जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के माध्यम से सबसे पहले अपना इकोनॉमिक व्यवस्था को सेट किया। उसके बाद जो है वो पुनर्जागरण काल के अंतर्गत चाहे वो साहित्य का विकास करना हो, चाहे वो कला का विकास करना हो, चाहे अन्य चीज़ों का विकास करना हो, उन्होंने प्रयास किया। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट को आप डील कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर आप सिक्सटीन की ओर आते हैं। नवीन मार्गों की खोज में पुर्तगाल और स्पेन के योगदानों का उल्लेख करें। अब देखिए यहाँ पर जो है नवीन मार्ग का अर्थ क्या होता है, नया मार्ग है कि नहीं। अब इनके खोज में पुर्तगाल और स्पेन के योगदान की बात कर रहा है, तो यूरो, अब यहाँ पर इंट्रो देखिए हम कैसे बनाने का प्रयास किए। यूरोप भौगोलिक खोज व नवीन मार्गों की खोज पर काफ़ी बल देते हैं, यानी यूरोप जो है वो भौगोलिक खोज और नवीन मार्गों की खोज पर काफ़ी बल दिया है। इस मायने से देखा जाए तो यूरोप के दो देश पुर्तगाल और स्पेन सबसे आगे हैं नवीन मार्गों की खोज में। उसी पुर्तगाल और स्पेन के योगदान को हम निम्न रूप से देख रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले आ जाते हैं पुर्तगाल का योगदान क्या इससे रहा है, क्या रहा है। ठीक है, तो पुर्तगाल के शासक एक हेनरी थे, वो स्वयं नाविक थे। अब भाई जिस देश का राजा स्वयं नाविक हो तो कहीं ना कहीं उसमें नाविकता का जो है वो जोश जुनून आएगा ही आएगा। इसीलिए पुर्तगाल के राजा जो स्वयं हेनरी एक नाविक थे, उसने समुद्रिक यात्राओं में रुचि दिखाते हुए नवीन मार्गों को प्रोत्साहित किया, यानी सामुद्रिक यात्रा पर लोगों को प्रोत्साहित किया और नवीन मार्गों की खोज के लिए प्रोत्साहित किया। दूसरा था हेनरी के अलावे भी पुर्तगाल के शासक जैसे जॉन द्वितीय हो गया, मैनुअल प्रथम हो गया, इन सबों का योगदान रहा, क्योंकि इन्होंने एक नौचालन का एक स्कूल भी स्थापित किया था, मतलब नौचालन के लिए इन लोग स्कूल भी स्थापित किया। दूसरी बात है कि कई पुर्तगालियों को जो है इकोनॉमिक रूप से जो है वो सपोर्ट भी किया, जैसे वास्को डी गामा आपका आया था, बार्थोलोम्यो डी बार्थोलोम्यो डियाज के द्वारा आपका उत्मासा अंतर्द्वीप का खोज किया गया, वास्को डी गामा के द्वारा आपका भारत का मार्ग का खोज किया गया। तो कहीं ना कहीं इन राजाओं के द्वारा उन्हें जो है वो इकोनॉमिक रूप से सपोर्ट किया गया, और सपोर्ट किया गया मतलब नवीन मार्ग की खोज में इनका योगदान है। तो वही हम निष्कर्ष में देखे लिखे हैं कि यही कारण है कि पुर्तगालियों न पुर्तगालियों ने विभिन्न, यहाँ पर नहीं होगा, विभिन्न नवीन मार्गों की खोज किया, जिसमें वास्को डी गामा के द्वारा भारत की मार्ग का खोज किया गया महत्वपूर्ण आता है।
ये आपका पुर्तगाल का था। अब स्पेन का देख लेते हैं, ठीक है। तो पुर्तगाल के नरेश की भांति स्पेन के नरेश भी नवीन मार्गों की खोज में रुचि लिया, जिसमें फर्डिनेंड और इसाबेल का नाम महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यदि हम लोग देखें तो उन्होंने कई खोजकर्ताओं को आर्थिक सहयोग भी किया, जिसमें क्रिस्टोफर कोलंबस है, मैगलन है, देलकानो है, पिजारो है इत्यादि ना। इस प्रकार से इन्होंने जो है वो स्पेन के प्रयास से जो है अमेरिका के मार्ग हो गया, फिलीपींस द्वीप का मार्ग हो गया, मैक्सिको का मार्ग हो गया, पेरू का मार्ग हो गया, इन सभी नवीन मार्गों का खोज जो है वो संभव हुआ। चलिए क्लियर, आगे की ओर बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन की ओर। दोस्त कहता है अमेरिका की खोज में कोलंबस की क्या भूमिका है, ठीक है। तो सबसे पहले यदि हम लोग बात करें अमेरिका की, ठीक है, तो अमेरिका का खोजने का पहले थोड़ा सा कहानी आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा कि अमेरिका का खोज जो है वो रियल में देखा जाए तो भारत की खोज का एक प्रयास है, ठीक है। यानी कि भारत की खोज के दौरान में जो है वो अमेरिका का खोज हो गया है। चलिए इसके आंसर को हम लोग समझते हैं। अमेरिका का खोज क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा चौदह सौ बानवे ईस्वी में किया गया, जिसे नई दुनिया के नाम से भी संबोधित किया गया। इस अमेरिका का नाम जो है वो फ्लोरेंस निवासी विद्वान अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर रखा गया। ये आपका ऑब्जेक्टिव के लिए भी इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन दो नंबर के लिए कि अमेरिका का नाम किनके नाम पर रखा गया है, तो अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर रखा गया है। अब इसमें हम लोग देखते हैं, इस प्रकार हम लोग जो है वो देखने का क्या प्रयास किए कि अमेरिका का खोज जो हुआ वो क्रिस्टोफर कोलंबस ने किया, किंतु अमेरिका का नामकरण जो हुआ है वो फ्लोरेंस निवासी अमेरिगो वेस्पुची के नाम के आधार पर हुआ। आगे हम लोग देखते हैं कि इस अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा, इस अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर के द्वारा भारत की खोज के क्रम में हुआ है ना। भारत की खोज के, एक मिनट रुकिएगा, भारत की खोज के क्रम में हो गया। क्रिस्टोफर कोलंबस शांता मारिया नामक जहाज से स्पेन शासक के आर्थिक सहयोग से अपने साथियों के साथ भारत की खोज पर निकल पड़े, किंतु मार्ग का अवबोध होने के कारण, मार्ग का अवबोध करने का मतलब है कि रास्ता खो जाने के कारण जो है, मार्ग भटक जाने के कारण जो है ये तैंतीस दिनों की यात्रा के परिणाम स्वरूप, यानी कि तैंतीस दिनों की यात्रा के बाद जो है ये अपने चालीस कुशल नाविकों के साथ में, सहयोगियों के साथ में जो है वो जिस स्थान पर पहुंचा वह स्थान था आपका गुआनाहानी द्वीप था, जो अमेरिका में था, किंतु कोलंबस उसे इंडिया समझ बैठता है, परंतु बाद में उसे पता चलता है कि यह इंडिया नहीं है अपितु उसके नज़र में एक नई दुनिया है। इस प्रकार चौदह सौ बानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा अमेरिका की खोज में जो है वो यह योगदान रहा। ठीक है, अब आगे क्वेश्चन क्यों आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा जो है वो एटीन है कि औद्योगिक क्रांति के समय की गई आविष्कारों के दिलचस्प विशेषता बताइए। तो यहाँ पर भूमिका आपको किस पर बांधना है, इस औद्योगिक क्रांति के ऊपर बांधना है कि औद्योगिक क्रांति है क्या, वो आपका हो जाएगा भूमिका। उसके बाद उसमें क्या क्या आविष्कार किए गए उसी के बारे में आपको विशेषता लिख देना, जो आपके दिलचस्प विशेषता की श्रेणी में चला जाएगा।
ठीक है, चलिए इंट्रो लिखने का प्रयास करते हैं। औद्योगिक क्रांति का संबंध उद्योगों में होने वाले क्रांतिकारी परिवर्तन से। देखिए, हमेशा क्रांति का मतलब होता है परिवर्तन, बदलाव। तो उद्योग के क्षेत्र में जो बदलाव हुआ, जो उत्थान हुआ, उसी को नाम क्या दे दिया गया, औद्योगिक क्रांति दे दिया गया। इस औद्योगिक क्रांति की शुरुआत 1780 के दशक में यूरोप के ब्रिटेन से होता है, जो 1850 के दशक तक चलता है। इस काल को जो है वो औद्योगिक क्रांति का फर्स्ट स्टेज, प्रथम चरण भी कहा जाता है। इस प्रकार इस दौरान कई चीज़ों का आविष्कार होता है, जिनमें आपका हो गया धमनी भट्टी हो गया, उसके बाद रेलवे हो गया, फ्लाइंग शटल हो गया, पावर लूम हो गया, म्यूल हो गया, स्पिनिंग जेनी हो गया, स्पिनिंग जेनी हो गया आदि महत्वपूर्ण है। इन आविष्कारों की दिलचस्प विशेषताएं इस प्रकार है। नंबर वन, जैसे रेलवे के विकास होने से अब परिवहन का साधन सस्ता हो गया था। इतना ही नहीं, एक साथ बड़े पैमाने पर माल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने लगा है कि नहीं। सेकेंड पॉइंट देखते हैं कि पावर लूम की खोज एडमंड कार्टराइट के द्वारा जब किया गया, उसके बाद सूती वस्त्र उद्योग में वस्त्र निर्माण का कार्य मशीनों से होने लगा, जिससे कम समय में अधिक उत्पादन होने लगा। थर्ड पॉइंट देखते हैं कि स्पिनिंग जेनी के आविष्कार से कताई में वृद्धि हुआ, जो एक अकेले मशीन कई मजदूरों के बराबर काम कर लेता था। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन पॉइंट पे आ जाते हैं। इस प्रकार धमनी भट्टी के आ, आने से लौ गलाने का काम जो है वो आसान हो गया है ना। इस प्रकार आप यहाँ पर निष्कर्ष लिख सकते हैं कि इन उपरोक्त कथनों से स्पष्ट होता है कि औद्योगिक क्रांति के दौरान कई चीज़ों का आविष्कार किया गया जो मानव समाज के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, है ना। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कि पश्चिमी शक्तियों द्वारा पेश की गई चुनौतियों का सामना छिंग राजवंश ने कैसे किया। अब यहाँ देखिए, भूमिका बांधने के लिए आपको समझना होगा कि पश्चिमी सभ्यता क्या है और छिंग राजवंश कहाँ की है। तो छिंग वंश जो है, राजवंश जो है वो चीन की है। और पश्चिमी शक्ति का तात्पर्य क्या है, तो देखिए भूमिका में उसी को समझाने का प्रयास किए हैं कि पश्चिमी शक्तियों का संबंध यूरोपीय देश से है, है ना, यूरोपीय देश से है। पश्चिमी यूरोपीय देश जो है वो पूर्वी एशियाई देशों के ऊपर, यानी कि हम लोग यदि बात करें तो इधर स्पेन, फ्रांस, पुर्तगाल, जर्मनी, ब्रिटेन, ये सब जो आपके पश्चिमी यूरोपीय देश हैं वो पूर्वी एशियाई, पूर्वी एशियाई मतलब चीन हो गया, जापान हो गया, है ना, उसके बाद आपका इंडोनेशिया हो गया, वियतनाम हो गया, ये सब देशों पर जो है वो उपनिवेशवाद की स्थापना कर रही थी। इसी दौरान जो है वो पाश्चात्य शक्ति के द्वारा चीन पर भी उपनिवेशवाद का स्थापना किया गया। फलस्वरूप चीन के सामने कई समस्याओं को जन्म दिया गया, कई चुनौतियां आने लगी। इस प्रकार उस समय चीन की जो एक राजवंश थी, छिंग राजवंश, उन्होंने इस समस्याओं का सामना जो है वो निम्न तरीके से किया। ठीक है, नंबर वन यदि हम लोग बात, नंबर वन यदि हम लोग बात करें तो वो है आपका कि पाश्चात्य देशों के द्वारा, है ना, पाश्चात्य देशों के द्वारा उत्पन्न समस्याओं का सामना करने हेतु स्थानीय स्तर पर संवैधानिक सरकार का स्थापना किया। मतलब स्थानीय स्तर पर जा जाकर जो है वो छिंग राजवंश क्या किया, संवैधानिक तौर पर जो है वो सरकार बनाने का प्रयास किया, ताकि वो किसी भी स्थान में जाकर जो है वो अपना साम्राज्य को विस्तार न कर पाए, अपने साम्राज्य को खड़ा न कर पाए। दूसरा कि लोगों में जो है वो राष्ट्रीय चेतना का विकास करने का प्रयास किया, ताकि लोगों में यदि राष्ट्रवाद की भावना रहेगा, अपने राष्ट्र से प्रेम रहेगा, तो कहीं ना कहीं इनके द्वारा जो भी काम किया जाएगा उनसे लोग जो है वो इनके खिलाफ जो है आवाज़ उठाएंगे। थर्ड पॉइंट है कि परंपरावादी को बदलने का प्रयास किया गया ताकि चीन में बुद्धिजीवी वर्ग का विकास हो। यानी कि परंपरावादी विचारधारा करने का मतलब है कि चीन जो पुराने विचारधारा से ग्रसित था, परंपरा, परम, यानी कि परंपरावादी विचारधारा से जो ग्रसित था, या कह सकते हैं कि पूर्वाग्रह से जो ग्रसित था, उस विचारधारा को बदलते हुए जो है वो समाज में जो है बुद्धिजीवी वर्गों का विकास करने का प्रयास किया ताकि इस जंग में लड़ा जा सके। तीस चौथा हम लोग देखेंगे कि सैन्य शक्ति को भी मजबूत करने का प्रयास किया, जैसे आधुनिक अस्त्र शस्त्र से पूरे चीन को सुसज्जित करने का प्रयास किया। इतना ही नहीं, सैन्य स्कूल भी खोला, बड़े स्तर पर जो है सैनिकों की भर्ती भी किया। इस प्रकार से देखा जाए तो छिंग राजवंश के द्वारा पाश्चात्य देशों की चुनौतियों का सामना निम्न तरीके से किया गया। और इस प्रकार से आपका जो है एक आपका और इस प्रकार से आपका यह वीडियो जो है वो लास्ट हुआ। आपका हमारा यह Question Answer कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह से प्यार आशीर्वाद देते रहें।